Hello everyone, this lecture as I promised is on a comment, है ना। एक बच्चे ने एक कमेंट की है और इसके एक क्वेश्चन का तो बच्चे का मैं आंसर दे चुका हूँ कि पैरा जम्बल्ड कैसे करने हैं। अब अगली बात जो आई प्रॉमिस्ड के CLOZE TEST आपको नेक्स्ट लेक्चर में मिलेगा, तो आज का जो लेक्चर होने वाला है वो CLOZE TEST के बारे में होना है कि एग्ज़ाम में डजंट मैटर SSC का कोई एग्ज़ाम है, bank का कोई एग्ज़ाम है या upsc का एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम कोई भी हो, CLOZE TEST कैसे अटेम्प्ट करना है, क्या उसके लिए अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, ये उसी के बारे में है। ठीक है, as I done it before, जो CLOZE TEST हम करेंगे प्रैक्टिस सेट्स के थ्रू ही करेंगे ताकि हमें पता लगे कि हाँ पेपर में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, अलग से कोई लेक्चर नहीं होगा, एक CLOZE TEST सोल्व करेंगे और उसके अकॉर्डिंग हम बातें करेंगे कि CLOZE TEST ऐसे ऐसे पेपर में अटेम्प्ट करना है। ठीक है, चलो अब देखते हैं लास्ट सेट जो हम कर रहे थे उसी में कोई CLOZE TEST ले लेते हैं। सिंपली देखो ये रहा, एक सामने ही CLOZE TEST है हमारा, क्वेश्चन नंबर 64 टू 73 है ना, इसी को देखते हैं। Let's zoom it in and ये रहा हमारा पैसेज। ठीक है, अब इसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं। ध्यान से देखना, समझना, जैसी अंडरस्टैंडिंग तुम्हारी होगी उतने अच्छे मार्क्स होंगे। एक बात मैं तुम्हें बता देता हूँ, CLOZE TEST भले ही देखने में तुम्हें हल्का लगे बट ये कई बार मार्क्स ले जाता है हमारे। और कॉम्प्रिहेंशन टेस्ट जिसके बीच में ब्लैंक नहीं होते हैं, वो जो टेस्ट होता है उसे हम कॉम्प्रिहेंशन टेस्ट बोलते हैं उस पैसेज को, वो भले ही तुम्हें भारी लगे लेकिन वो इससे ईजी पड़ता है। ऐसा क्यों है? क्योंकि इसके बीच में जो ब्लैंक्स फिल करने होते हैं, इनको फिलिंग के लिए हमें बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत पड़ती है। अगर तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग अच्छी है तभी इसको पहले अटेम्प्ट करना, अदरवाइज पहले कॉम्प्रिहेंशन टेस्ट को अटेम्प्ट करना, ये बात ध्यान रखना। खैर चलो आगे बढ़ते हैं। सारी चीज़ें इंप्रूव हो जाएँगी वैसे टाइम के अकॉर्डिंग ही, है ना, जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे सब चीज़ें इंप्रूव हो जाएँगी। देखो ध्यान से, first aid means, first aid का मतलब होता है व्हाट इट सेज, जैसा कि ये कहता ही है, इस वर्ड में लिखा ही हुआ है, जैसा कि ये कहता है द एड और हेल्प, एड और हेल्प दोनों के दोनों एक दूसरे के सिनोनिम है, पेपर में कभी आ जाए तो ध्यान रखना। एड का मतलब भी सहायता होता है। फर्स्ट एड का मतलब है कि ऐसी कोई एड या ऐसी कोई help that can be given to an injured person, जो कि किसी एक घायल व्यक्ति को दी जाती है। अब यहाँ पर व्यक्ति का सेंस आ रहा है। अब व्यक्ति के सेंस के अकॉर्डिंग देखो यहाँ पर चार ऑप्शंस है, एक तो मैन है, पर्सन है, गर्ल है, बॉय है। अब किसी लड़के को, किसी लड़के को, किसी आदमी को या फिर किसी व्यक्ति को, इन चारों में से सबसे बढ़िया जो फ्लो आ रहा है पैराग्राफ का इस ब्लैंक में, वो किसका आ रहा है? जो किसी व्यक्ति को दी जाती है। ऐसी सहायता या ऐसी help that can be given जो दी जा सकती है एक घायल व्यक्ति को सबसे पहले। फर्स्ट का मतलब सबसे पहले। अब व्यक्ति का अर्थ जो है वो यहाँ पर पर्सन है, इसलिए हमारा आंसर सी आ जाएगा। कहने को तो चारों के चारों बैठ सकते हैं, लेकिन जो सबसे बेहतरीन फ्लो है इसका वो कहाँ से आता है?
वो आता है आपकी रेगुलर रीडिंग से। ये बात ध्यान रखना, पर्सन का फ्लो आया है यहाँ पर। और कुछ बच्चे कहते हैं सर हमारे फ्लो में तो आ नहीं रहा, तो देखो कुछ बच्चों का फ्लो जब डेवलप नहीं होता है इसका मतलब सीधी सी बात है कि प्रैक्टिस थोड़ी कम है। प्रैक्टिस ज़्यादा करना तुम्हारा फ्लो भी डेवलप हो जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा english रीडिंग करोगे तो फ्लुएंसी बैठेगी। कई बार ऐसा होता है एग्जाम में हमें ये नहीं पता होता कि ये वर्ड क्यों आएगा, लेकिन ये पता होता है कि यही वर्ड आएगा। ऐसा किस लिए होता है? क्योंकि आपके सबकॉन्शियस माइंड को पता होता है कि आप जितना ज़्यादा पढ़ रहे हैं वो कहीं ना कहीं जा करके सेव हो रहा है, और वो आपको हिंट ज़रूर देगा, अंदर से एक टिकल ज़रूर करता है ज़रा सी कि हाँ ये आना चाहिए। तो कई बार ये गलत हो जाता है, कई बार ये तुक्का कहा जाता है कि भाई हाँ गलत हो गया, और कई बार ये तुक्का सही भी होता है। सही उन्हीं का होता है जिनका पहले से अच्छी प्रैक्टिस होती है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। That is before any other help, और ये उससे पहले होता है। किससे पहले होता है? एनी अदर हेल्प के इससे पहले कि कोई और दूसरी हेल्प आए। आने का सेंस है यहाँ पर। अब आने का सेंस देख लो, सबसे पहले एक आदमी को जो हेल्प दी जाती है उसको कहते हैं, और ये किसी दूसरी हेल्प के आने से पहले की होती है। तो यहाँ पर 65 जो ब्लैंक है, यहाँ पर आने का फ्लो आ रहा है। ये फ्लो आपको पता होना चाहिए कि किस तरह का वर्ड आना चाहिए। अब देखो दूसरे में क्या है, इज ग्रांटेड प्रदान की जाती है, इज गिवन जो दी जाती है, अराइव्स का मतलब जो आए, जो आएगी आगे, है ना, फ्यूचर का सेंस होता है। फॉल का मतलब पढ़ना, आना, गिरना, कई मीनिंग होते हैं, लेकिन यहाँ पर आने के लिए सबसे बेहतरीन जो फ्लो है वो अराइव का है। इससे पहले ही कोई दूसरी हेल्प आए, ये वाली सेंस थी यहाँ पर, है ना। आगे बढ़ो, अंडरस्टैंडिंग ही सब कुछ है। पैसेज अटेम्प्ट करते हुए चाहे तुम CLOZE TEST अटेम्प्ट करो, चाहे तुम कॉम्प्रिहेंशन टेस्ट करो, अंडरस्टैंडिंग जिसकी बढ़िया है, कॉम्प्रिहेंशन जिसकी बढ़िया है, वही बच्चा पैसेज में बढ़िया मार्क्स लेकर के आ पाएगा। आगे बढ़ते हैं। Nowadays there is usually a telephone, आजकल तो सामान्य रूप से टेलीफोन होता ही है, नॉट फार अवे, जो ज़्यादा दूर नहीं होता। इसलिए तो first thing we should do, इसीलिए जो हमें सबसे पहली चीज़ करनी चाहिए, इफ ए सीरियस एक्सीडेंट, अगर कोई गंभीर एक्सीडेंट हो जाता है। अब देखो यहाँ पर हमने इससे पहले यहाँ पर सीरियस का फ्लो ले लिया है ना, तो 67 में देख लो, 66 से पहले, है ना, ज़रूरी नहीं है कि हम लाइन से ही चलेंगे, आगे वाला फ्लो भी आ जाता है तो हम आगे वाला फ्लो भी पहले फिल कर सकते हैं। अब देखो जो 67 ब्लैंक था, हमारी हिंदी क्या आ रही है, अगर कोई भी सीरियस एक्सीडेंट या गंभीर एक्सीडेंट हो जाता है तो हमें सबसे पहले फ़ोन कर लेना चाहिए, है ना, एम्बुलेंस वगैरह को, ये वाला फ्लो आ रहा है। तो यहाँ पर सीरियस की कंडीशन है। अब सीरियस देखो 67 में है क्या ऑप्शन में, देखो ये रहा 67, और स्मॉल फेटल घातक एक्सीडेंट भी कह सकते हैं, और स्मॉल एक्सीडेंट भी कह सकते हैं, छोटा सा एक्सीडेंट भी कह सकते हैं, और गंभीर एक्सीडेंट भी कह सकते हैं। कहने को तो चारों आ सकते हैं, लेकिन सीरियस एक्सीडेंट तुमने खूब सुना होगा, और यही बेहतरीन फ्लुएंसी भी है इस क्वेश्चन की, तो इसलिए आंसर बी हो गया। अब आता है 66 हमने छोड़ा था। 66 क्या था, तो अगर कोई गंभीर एक्सीडेंट हो जाता है तो सबसे पहली चीज़, तब सबसे पहली चीज़ हमें क्या करनी चाहिए, वो क्या करनी चाहिए, एक टेलीफोन कर लेना चाहिए, जो आजकल हमसे ज़्यादा दूर होता नहीं है, हमारे आसपास ही होता है टेलीफोन। तो यहाँ पर इसलिए का सेंस आ रहा है या तब का सेंस आ रहा है। अब इसलिए और तब का सेंस जो होगा 66 में, देखो और हमें ये कर लेना चाहिए। देखो एंड से और सो से आ रहा है, लेकिन इसलिए का सेंस सबसे बढ़िया सो से आएगा, इसलिए इसका आंसर सो हो जाएगा। फिर से बोलता हूँ एंड में कंफ्यूज हो सकते हो कि भाई हमसे नाउ डेज़ फ़ोन तो हमारे से सबसे ज़्यादा दूर होता नहीं है, और हमें सबसे पहली जो चीज़ करनी चाहिए वो क्या होती है, जब भी कोई एक्सीडेंट होता है तो कॉल कर लेना चाहिए, ये वाली चीज़ आ रही है। तो और का भी सेंस है, लेकिन इसलिए और तब का सेंस ज़्यादा बढ़िया है, इसलिए हमने सो लगा दिया, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। तो 67 तक हम फिल कर चुके हैं। अब बात आती है, तो अगर कोई सीरियस एक्सीडेंट हो जाता है इज टू टेलीफोन फॉर, तो हमें टेलीफोन कर लेना चाहिए किसके लिए, हमें कोई एम्बुलेंस बुला लेनी चाहिए, हमें एक एम्बुलेंस बुला लेनी चाहिए। तो एम्बुलेंस से रिलेटेड वर्ड 68 के ब्लैंक में आना चाहिए। अंदाज़ा हमें हो रहा है इस बात का। ये अंदाजे कैसे होते हैं, बार बार खूब सारी english पढ़ करके, बार बार पैसेजेस पढ़ करके, डेली एक पैराग्राफ, एक दिन CLOZE TEST का नियम बना लो, एक दिन कॉम्प्रिहेंशन का नियम बना लो। जब हम प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं उसमें कोई ऐसी नीड नहीं है कि तुम उसके सारे पैसेज करोगे, लेकिन एक नियम होना चाहिए कि हम डेली एक पैराग्राफ कर ही रहे हैं या डेली दो पैराग्राफ कर ही रहे हैं, जितनी तुम्हारी कैपेसिटी उसके अकॉर्डिंग करो, है ना। तो अब देखो 68 में एम्बुलेंस जैसा वर्ड है क्या, बिल्कुल है। तो यहाँ पर हम क्या लगा देंगे, एम्बुलेंस वर्ड लगा देंगे। तो हमें टेलीफोन कर लेना चाहिए एक एम्बुलेंस के लिए। 68 भी हमारा हो गया। अब आगे देखो, आगे क्या कह रहा है, समटाइम्स क्विक एक्शन, कभी कभार जो तेज़ी से लिए गए एक्शंस होते हैं, जो कभी कभार हम एकदम डिसीजन ले लेते हैं बाई अस, हमारे द्वारा जो ले लिया जाता है, मे समवंस लाइफ, वो किसी की ज़िंदगी को क्या कर सकता है, बचा सकता है। अब बचाने के सेंस में <coughs> सॉरी अब बचाने के सेंस में जो सबसे अच्छा फ्लो तुम्हारा आएगा वो सेव का आएगा। तो अब ढूंढो जा करके ऑप्शन में सेव से रिलेटेड कोई वर्ड है क्या, है ना। देखो ध्यान से 69 में देखो सेव पहला ही वर्ड दे रखा है, रेस्क्यू। लाइफ बचाने के लिए रेस्क्यू या डिस्ट्रॉय या रुइन नहीं, सबसे पहले सेव ही आता है। तो इसीलिए तुम क्या करोगे, सेव आंसर लगा दो यहाँ पर, ये आपका आंसर सही हो जाएगा, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, ऑलमोस्ट फिनिशिंग पर है हमारा पैसेज। अच्छा, हम किसी की ज़िंदगी बचा सकते हैं क्विक एक्शन से। अगला है पीपल ऑफ्टन, पीपल ऑफन या ऑफ्टन दोनों प्रोनाउंसिएशन है, दोनों में से कुछ भी बोलना, डिटेल मैंने बता रखी है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस जब पढ़ाया था। People often suffer from shock, अक्सर जो है लोग जो है शॉक से जूझते हैं, मतलब उन्हें एक एक अचंबा सा झटका सा लग जाता है जब उन्हें कोई आ, क्या हो जाती है, इंजरी हो जाती है, मतलब कोई भी घायल घायल होने के बाद या दुर्घटना होने के बाद में, तो के बाद का सेंस आ रहा है, जब उन्हें ये हो जाता है ना उसके बाद, उसके बाद वो शॉक से जूझते हैं। अब देखो 70 का जो ब्लैंक है 70 का, इसमें बाद का सेंस आ रहा है, तो बाद के लिए आफ्टर बेस्ट बैठ रहा है। अब ढूंढो ऑप्शन में जा करके आफ्टर है क्या कहीं, देखो चारों ऑप्शन में आफ्टर दिया हुआ है, इसलिए हमारा आफ्टर आंसर आ जाएगा। अच्छा, ये इंस्टिंक्ट हमें कैसे आ रही है कि हमारे ऑप्शन में इस तरह का वर्ड होना चाहिए, जो चार ऑप्शन हमें दिए होंगे इससे मिलता जुलता कोई वर्ड होना चाहिए, ये इंस्टिंक्ट हमें कैसे आ रही है? केवल दो ही तरीके हैं इसके। एक तो हम हिंदी फटाफट और बहुत अच्छी निकाल रहे हैं, जो बच्चा बढ़िया से हिंदी नहीं निकाल पाता है उसे परेशानी रहती है। हिंदी निकालने के लिए ये बात मत कहना कि सर हम।
हमसे हिंदी नहीं निकलती। केवल इतना करो कि इसके लिए डेली का नियम बनाओ पैसेज पढ़ने का, ठीक है? मेरे अंडर बनाओ, मेरे साथ पढ़ा, मेरे साथ पढ़ो बैठ करके डेली प्रैक्टिस सेट्स या अपने पास, अपने घर पे पढ़ो। लेकिन ऐसा होना चाहिए कि एक नियम होना चाहिए पैसेज का, बस, ठीक है? समटाइम्स इवन when sometimes कभी कभी even when the is a small one कभी कभी ऐसा भी होता है कि इंजरी जो है वो छोटी सी होती है, जो घटना हुई है, जो घायल हुआ है बंदा, जो चोट लगी है, वो चोट जो है छोटी सी होती है। अब तुम्हें मैंने एक बात समझाई थी आर्टिकल के चैप्टर में कि जब भी किसी चीज़ का ज़िक्र पहली बार हो तो ए एन आता है उससे पहले, और उसी चीज़ का ज़िक्र जब दोबारा हो जाए तो वहाँ पर द आता है कि कभी कभार ऐसा होता है कि चोट तो छोटी सी होती है, लेकिन फिर भी उसे शौक लगता है। तो यहाँ पर चोट का ही सेंस आ रहा है, इंजरी का ही सेंस आ रहा है। तो, तो इंजरी या एक्सीडेंट से रिलेटेड कोई वर्ड, वैसे इंजरी बढ़िया बैठेगा यहाँ पे क्योंकि एन के बाद जब हमने दोबारा से रिपीट किया है तो द उसी वर्ड के लिए आता है, तो सेम वर्ड यहाँ पर आना चाहिए आगे। अब देखो इंजरी वर्ड ऑप्शन में है क्या जाकर के, कौन सा ब्लैंक है, 71 है। तो 71 ब्लैंक में देखो इंजरी है क्या, बिल्कुल है। देखो एक्सीडेंट भी है, बच्चे कंफ्यूज होकर के एक्सीडेंट लगा सकते हैं, तो तुम्हें यहाँ पर इंजरी लगाना है, ठीक है। कई बार ऐसी हिंदी आ जाती है ना कि एक्सीडेंट भले ही छोटा सा हो लेकिन आदमी को शौक बड़ा लग जाता है, तो एक्सीडेंट नहीं लगाना क्योंकि इंजरी के पहले एन आ रहा है और दोबारा से हमने जिक्र किया है तब द आया है। ये आर्टिकल का बेसिक सा रूल है GRAMMAR का, तो बेसिकली ये GRAMMAR से पूछा गया है, है ना। दो ब्लैंक और रह गए, आगे देखते हैं, चाहे इंजरी छोटी सी भी हो। The face turns and the skin becomes damp and cold. क्या होता है, तुमने सुना होगा कई बार कि हमने सुना है कि कई बार कोई झटका लगने पर, कोई अचंभा होने पर आदमी का आदमी सफ़ेद पड़ जाता है, ऐसा सुना होगा। जैसे चेहरे का रंग उड़ गया, अब चेहरे का रंग उड़ जाना या किसी चीज़ का रंग उड़ जाना तो उसे हम बोल देते हैं सफ़ेद पड़ गया, है ना। तो कई बार चेहरा सफ़ेद पड़ जाता है and the skin becomes damp and cold, और जो स्किन है वो भी ठंडी पड़ जाती है, है ना। ये वाला मीनिंग आ रहा है। तो यहाँ पर 72 में चेहरा सफ़ेद पड़ने का सेंस आ रहा है, तो यहाँ पर जो सेंस है वो सफ़ेद से रिलेटेड कुछ होना चाहिए। अब देखो 72 के ब्लैंक में जाकर ढूंढते हैं सफ़ेद से रिलेटेड कोई वर्ड है क्या। देखो बिल्कुल दे रखा है भाई, वाइट वर्ड दे रखा है यहाँ पे, तो चेहरा सफ़ेद पड़ जाता है, है ना। द फेस टर्न्स वाइट, कई बार चेहरा सफ़ेद पड़ जाता है शौक की वजह से, झटका लगने की वजह से, है ना। चलो ये भी हो गया हमारा। अब आगे बढ़ते हैं। People should be kept warm, ऐसे लोगों को, मतलब जिनको झटका लगता है, ऐसे लोगों को या इस तरह के लोगों को गर्म रखना चाहिए। Cover them with a blanket, उन्हें ब्लैंकेट से कवर कर लो। And give them a warm drink, और उन्हें कोई एक गर्म ड्रिंक दो, जैसे चाय कॉफ़ी वगैरह। ऐसे लोग जो ठंडे पड़ जाते हैं एक्सीडेंट के बाद में, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसे या इस तरह के, अब ऐसे या इस तरह का जो वर्ड होता है english में इस तरह के वर्ड को सच कहते हैं, सच एज या सच पीपल या सच थिंग्स, है ना, सच वर्ड आता है इसके लिए। अब ऑप्शन में ढूंढो ऐसा या इस प्रकार से रिलेटेड कोई वर्ड है क्या, अगर ऐसा मिल जाता है तो हमारा पैसेज कंप्लीट है। देखो पहला ही ऑप्शन दे रखा है सच, तो हमारा सच आंसर हो गया।
तो इतनी एक्यूरेसी पैसेज में कि हमारा वर्ड जो हम मन में सोच रहे हैं वही आए, ये कब हो सकता है, कैसे हो सकता है? ये बहुत अच्छी प्रैक्टिस के साथ, रेगुलर प्रैक्टिस के साथ, अच्छे गाइडेंस के साथ, पूरी डेडिकेशन के साथ ही पॉसिबल हो सकता है। अदरवाइज ये CLOZE TEST ऐसा पैराग्राफ होता है जो अच्छे अच्छे को मात दे देता है, ठीक है। तो पैराग्राफ हल्का हो या भारी हो, ये केवल इस बात पर डिपेंड करेगा कि आपके सामने कितनी इजी VOCABULARY दे रखी है और कितनी टफ VOCABULARY दे रखी है। VOCABULARY के हल्के या भारी होने से ही पैसेज हल्का या भारी होता है। कोई बड़े लेवल का पैसेज होगा या बड़े लेवल का एग्जाम होगा, उसमें VOCABULARY थोड़ी सी टिपिकल दे देगा या जो ज़्यादा यूज़ नहीं होती ऐसी दे देगा, तो उसे भारी पैसेज कह देंगे। और अगर जो छोटे लेवल का एग्जाम होगा, जैसे कि ssc steno, ssc C H C H S L, M T S वगैरह, इनमें अगर CLOZE TEST देगा तो हल्की VOCABULARY का CLOZE TEST दे देगा, तो इसे हम हल्का पैसेज कह देंगे। समझ में आया? तो जल्दी समझने वाला पैसेज हो जाता है। तो जो तुम्हारा ssc steno लेवल का पैसेज आएगा या ईजी लेवल का आएगा, CLOZE TEST हो, कॉम्प्रिहेंशन टेस्ट हो, दोनों, ठीक है। तो इसके बारे में इतनी ही बात समझनी थी, ठीक है। CLOZE TEST वाला जो क्लास थी इसका आंसर मैंने दे दिया जो स्टूडेंट ने मुझे कमेंट की थी। और भी कुछ पूछना है तो और कमेंट करो, अगर अच्छा क्वेश्चन होगा तो उसका आंसर ज़रूर करूंगा। पेपर से रिलेटेड कोई भी बात हो, है ना, कंपटीशन से रिलेटेड कोई भी बात हो जो आपको परेशान कर रही है, जिसके बारे में डाउट है, क्वेश्चन पूछो, सीधा कमेंट में लिखो। और अगर मेरे साथ ऐप पर आते हो तो करियर कैप डाउनलोड करो, कोर्स सब्सक्राइब करो, और वहाँ पर तो हम लाइव हैं ही, वहाँ पर तो खूब सारी बातें करते हैं, तो मोटिवेटेड भी रहोगे और कोई भी एग्जाम निकाल भी पाओगे। एक बात मैं क्लियर कर देता हूँ, मैं ssc bank या I S P C S के किसी पर्टिकुलर एग्जाम के लिए नहीं पढ़ाता हूँ, मैं केवल english पढ़ाता हूँ। एक बार साल छः महीने के अराउंड का टाइम निकाल करके मेरे साथ टिक जाओ और उसके बाद जिस एग्जाम में चाहो उसमें बैठ जाना। अगर कोई एग्जाम में प्रॉब्लम आ जाती है तो मुझे कह देना सर आपने हमारा एक साल ख़राब कर दिया, आपका गाइडेंस गलत था, तब कह सकते हो। ऐसे नहीं कि आप मुझसे पढ़े ही नहीं और उसके बाद में भी आप ये कह रहे हैं कि आपका तो गाइडेंस गलत है, आपका तो शेड्यूल गलत है। इस तरह की बात नहीं कहनी है जब तक आप आजमाते नहीं हैं चीज़ को, है ना। चलो तो आज के लिए इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं। ये क्वेश्चन फिनिश होता है। अब कोई और चीज़ जो इंपॉर्टेंट लगती है उस इंपॉर्टेंट चीज़ को हम आगे के लेक्चर में डिस्कस करेंगे, ठीक है। सब्सक्राइब करो और लाइक और शेयर कर दिया करो अगर तुम्हें अच्छा लगता है तो। चलिए नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं।